Hello friends, welcome back to my channel. देखिए आज का हमारा टॉपिक है how to write short form and expanded form. आज हम अपनी इस वीडियो में short form and expanded form को निकालना सीखेंगे कि कैसे इनको करते हैं। तो देखिए शॉर्ट फॉर्म है ये, मैंने यहाँ पे फोर एग्जांपल्स लिए हैं जिससे आपको अच्छे से क्लियर हो जाएगा कि कैसे हम शॉर्ट फॉर्म को करेंगे। देखिए शॉर्ट फॉर्म को standard form भी बोलते हैं। देखिए यहाँ पे पहला है question three thousand plus hundred plus fifty plus six. तो देखिए थ्री थाउजेंड है तो हमें सबसे पहले लिखना है थ्री। अब थाउजेंड के बाद में आता है फिर हंड्रेड, तो हंड्रेड प्लेस पे है वन। यहाँ पे देखिए फिर हंड्रेड के बाद आता है टेंस, तो टेंस में है फाइव। फिर आता है वंस, वंस में है सिक्स। अब नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए fifty thousand plus six hundred plus ninety. अब इससे क्या होगा, आप आगे करेंगे क्वेश्चन तो इसके, इससे आपके और भी कॉन्सेप्ट क्लियर हो जाएगा। तो देखिए सबसे पहले फिफ्टी थाउजेंड है, यानी कि ये टेन थाउजेंड के प्लेस में चला गया है। देखिए यहाँ पे फिफ्टी थाउजेंड है तो हमें करना है फिफ्टी का फाइव। फिफ्टी थाउजेंड हो गया है तो अब देखिए थाउजेंड आएगा, तो थाउजेंड प्लेस पे यहाँ पे कोई भी वैल्यू नहीं है, कोई भी डिजिट नहीं दी गई है, तो हम लगा देंगे ज़ीरो। थाउजेंड के बाद आता है हंड्रेड, तो हंड्रेड पे देखिए हंड्रेड प्लेस पे यहाँ पे लिखा हुआ है सिक्स, तो हमने यहाँ पे लगा दिया सिक्स। फिर हंड्रेड के बाद आता है टेंस, तो टेंस में देखिए है नाइन। अब देखिए यहाँ पे फिर आता है टेंस के बाद वंस, तो वंस में कोई भी डिजिट नहीं दी गई है तो यहाँ पे हम लगा देंगे ज़ीरो। इट मीन्स जहाँ पे भी जिस प्लेस पे भी आपको कोई डिजिट नहीं दी गई है तो हम उस प्लेस पे लगा देंगे ज़ीरो। आई थिंक आपको क्लियर है। नेक्स्ट देखिए और भी क्लियर हो जाएगा। यहाँ पे देखिए एट थाउजेंड प्लस एट, तो यानी एट थाउजेंड का हम लगा देंगे एट, हंड्रेड थाउजेंड प्लेस पे है एट। अब देखिए हंड्रेड प्लेस पे कुछ है नहीं है तो हम हंड्रेड प्लेस पे लगाएंगे ज़ीरो। ऐसे ही हम वंस टेंस प्लेस पे भी लगाएंगे ज़ीरो। अब वंस प्लेस का दिया हुआ है कितना एट, तो वंस प्लेस पे लगा देंगे एट। ठीक है, क्लियर है। आगे देखिए next sixty thousand plus seventy plus six, तो देखिए सिक्सटी है तो हम पहले लगा देंगे सिक्स। टेन थाउजेंड पे आ गया है ये तो सिक्स लगा दिया। अब टेन थाउजेंड के बाद आता है थाउजेंड, तो थाउजेंड प्लेस पे कोई डिजिट नहीं दी गई है तो हम लगाएंगे ज़ीरो। अब देखिए हंड्रेड प्लेस पे कोई डिजिट है, हंड्रेड प्लेस पे भी कोई डिजिट नहीं है तो हम लगा देंगे ज़ीरो। वंस टेंस प्लेस पे देखिए अब टेंस प्लेस पे आ गई है सिक्स, अब वंस प्लेस पे है सिक्स। आई थिंक आपको क्लियर है। आपको आई थिंक ये तो आते होंगे कि कहाँ से शुरू होता है। देखिए मैं एक बार आपको बता देती हूँ। सबसे पहले आता है हमारा वंस, फिर आता है टेंस, फिर आता है हंड्रेड, फिर आता है थाउजेंड, फिर आता है टेन थाउजेंड। उसके बाद में ऐसे ही चलते जाएंगे, फिर आएगा लैख, फिर आएगा टेन लैख, ऐसे ही आगे चलते जाएंगे। आई थिंक आपको क्लियर है कॉन्सेप्ट। अब नेक्स्ट देखते हैं, हमें करना है Expanded form. देखिए मैंने expanded form के भी फोर क्वेश्चंस लिए हैं ताकि आपको अच्छे से फॉर एग्जांपल हैं इसके, जिससे आपको अच्छे से कॉन्सेप्ट क्लियर हो जाएगा। देखिए four six nine four, four thousand six hundred ninety four है हमारे पास, तो देखिए हम इसको कैसे लिखेंगे। फोर है, थाउजेंड है तो thousand plus six, hundred place पे है सिक्स तो हंड्रेड, नाइन्टी टेंस प्लेस पे है तो ninety plus four, ones place पे है फोर। कुछ भी नहीं है, बिल्कुल इजी है, बस एक चीज़ समझनी है इसके अंदर तो कि जितनी भी वैल्यू आगे दी गई है आप उतने ही ज़ीरो लगाते जाएं, जो जिस प्लेस पे है उतने ही उसके आगे ज़ीरो लगाते जाएंगे हम। तो देखिए ये ones, tens, hundred, thousand, ten thousand, अभी टेन थाउजेंड पे है तो देखिए फाइव लगाया और टेन थाउजेंड में कितनी ज़ीरो आती है, फोर ज़ीरो, तो हमने लगा दिया टेन थाउजेंड। नाइन कौन से प्लेस पे है, नाइन थाउजेंड प्लेस पे है तो देखिए थाउजेंड प्लेस पे नाइन थाउजेंड लिख दिया हमने। एट हंड्रेड प्लेस पे है तो हमने एट हंड्रेड लिख दिया। फोर टेंस प्लेस पे है तो हमने फोर्टी लिख दिया। वंस फाइव प्लेस पे वंस है तो फाइव लिख दिया हमने। ओके, I think clear है। नेक्स्ट देखिए seven six zero nine zero, तो देखिए सेवेंटी सिक्स थाउजेंड नाइन्टी, तो देखिए सेवेंटी थाउजेंड आ जाएगा, thousand place, ten thousand place पे है सेवन प्लस सिक्स पे है, थाउजेंड प्लेस पे है। अब देखिए हंड्रेड प्लेस पे ज़ीरो है तो हमें कुछ भी लिखने की ज़रूरत नहीं है, हम हंड्रेड प्लेस पे कुछ भी नहीं लिखेंगे। चाहे तो आप जीरो जीरो लिख सकते हैं बट कोई ज़रूरत नहीं है। अब देखिए टेंस प्लेस पे है नाइन, तो नाइन्टी कर दिया हमने। अब वंस प्लेस पे ज़ीरो है तो हमें उसको भी लिखने की ज़रूरत नहीं है। I think आपको क्लियर है। अब देखिए next question forty eight thousand, तो देखिए हम इसको कैसे लिखेंगे, forty thousand plus thousand place पे है एट तो एट थाउजेंड। अब देखिए हंड्रेड प्लेस पे ज़ीरो, टेंस प्लेस पे ज़ीरो, वंस प्लेस पे ज़ीरो, तो यानी कि हमें इनको ज़ीरो को लिखने की ज़रूरत नहीं है, तो हम सीधा ही इसको ऐसे ही एक्सपेंड कर देंगे। I hope आपको क्लियर हो गए हैं। अगर किसी की तरह का डाउट रहता है तो आप मुझे कमेंट सेक्शन में पूछ सकते हैं। अगर वीडियो अच्छी लगी तो प्लीज़ इसे लाइक कीजिए, शेयर कीजिए, कमेंट कीजिए, चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। Thank you so much.